हलो गाइज आज हम सिखने वाले हैं दाविंची रिजॉल्फ के अंदर जो ओपन एफेंक्स है उसका मेरे एक टूल है शापन एज आज हम उसके आने बात करने वाले है बहुत सिंपल सा टूल है बड़ इसकी मदद से आपका जो मुजिक वीडियो है या कोई भी चीज अगर आप करते हैं उसको अच्छा तरी के शापन कर सकते हूं अगर आप चलने पर नए होते चैनल को सस्क्राइब करें और साथ मेरे आने वाली हर वीडियो की नोडिक्रिशन मिल के लिए हरी पर इस्ट्राइब फॉल्व नहीं कर रहें तो स्क्षियों पाहने लिंक है वह जाई तो बिने टाइम बेस्ट करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना यह शापन एजी जो टूल है इसके बाद में सीखना तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पार हो यहाँ पर आपको नोट लगा के अलश्पर डाला हुआ है यहाँ पर आपको आपको और एस करना है इसक पर मैं आपको दिखाऊ हूँ something like that यह जो edges है इस पर हम थोड़ा सा काम करेंगे कभी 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 का होता है footage के अंतर यह edges है यहाँ पर अगर शापन नहीं होता तो बिसलिए इसी पर हम थोड़ा सा शापन वगरा add करेंगे और थोड़ा सा detail देखेंगे कि किस ते किसे काम करता तो आपको कुछ ने करना simple इसको आपको उठाना है sharpen edges को और इसको आपर drag and drop कराना है जैसे आप इसको drag and drop कराओगे आप देख पार होगे थोड़ा सा चेंजी देदर आयोगा आपको something like that अगर मैं आपको दिखा पहूँ zoom करके make sure आप यहाँ पर देखो like this यह जो ring है यहाँ पर और यहाँ पर edges पर देखोगे तो मैं भी दिखाता हूँ सिर्फ डाला है मैंने खाली तो आप देख पार हो before and after before and after तो इसकी वससे आप क्या कर सकते हो अगर मैं यहाँ पर आपको दिखा हूँ edges को something like that यहाँ पर edges को तो देख पार हो आप before and after sorry after before and after तो basically यहाँ से आप display edges को on कर सकते हो something like that like this तो यहाँ पर आपको display edges है वो आपको show करेगा यहाँ पर आप देख पर edges detection controls है यहाँ पर T, D noise वगर है आप अगर यहाँ से चाहो तो इसको control कर सकते हो आपको कितने edges चाहिए something like that यहाँ पर edges threshold है आप कितना इसको threshold चाहते हो edges का ओके और यहाँ पर edges mask की strength कितनी आप चाहते हो कम चाहिए ज्यादा चाहिए मैं little bit देता हूँ edges blur आपको कितना चाहिए तो आप edges blur को कितना bloodness रख सकते हो तो यह है यहाँ पर मिलेगा आपको global का something like that तो जैसा आप global में आपको कम करके आप देख सकते हो कि जो कि आपके edges है किस तरह काम करना है आपको hazır like this फि conta कलो में चाहिए अगर मुझे strength कम करना हो तो आप strength कर सकते हो something like that क्योंकि edges की strength है तो असा कम ही रहता है और यहाँ पर edges blur कड़ू कितना आपको चाहिए something like that इस तरीके से आप इसको कर सकते हो और यहां से आप चाहो तो इसको display edges को बंग कर सकते हैं और यहां पर आपको edges को कितना sharp रखना है like sharpen amount something like that और यहां पर sharpen radius आपको क्या रखना है तो basically यहां पर आपको बंग करना है इसको बंग करना है अभी आप देख पाऊगों कि मैं थोड़ा sharpen करता हूँ something like that कभी-कभी हार footage में नहीं किसी-किसी footage में आपको जरूत पढ़ती है इस चीज़ की अगर मैं आपको यहां पर दिखाऊँ आप अगर edges देख पार हो like like this okay, यहां पर मैं आपको दिखाता हूँ. आप देखते हो , मैं हाँ हो आपको देखते हैं, है 玩 manifestation हूँ है, मैं थोड़ा सा DISABLE, ENYo丈 support. Like this Disable, crappy tool to ensure a एस खोर आपको चुबर सबने हो और एस जाब हो ऐँको डेर अब यहां से आप चाहो तो अब आप देख पारे हो लाइक अगर मैं आपको यहां पर दिखा हूं रिंग पर या हैंड्स पर यहां पर जो रिंग पहने हुआ है आप इस को चेक करें आपको दिखाता हूं कि पहले क्या था इसे को होगा आपकी जो यहां से आप इसको ठीक कर सकते हूँ अब भी मैं आपको दिखाता हूँ और अफटर अगर मैं थोड़ा सा बढ़ा करके दिखा हूँ क्त्र daí के यहां पर कट्रों बढ फ्र यहीं होब से आपको जो शापन हो जाएंगे हूँ सब्सक्तर करते हूँ अगर जाइन को सब्सक्राइब कर देनां डाइन